हेलो नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, मैं राकेश सर आप सभी का अपना यूट्यूब चैनल GS VATIKA में हार्दिक स्वागत, अभिनंदन, वंदन करते हैं। आज का हमारा जो मुख्य बिंदु है वो महत्वपूर्ण पुस्तक एवं उनके लेखक, यानी इस पुस्त-, इस वीडियो के माध्यम से हम आप सभी तक सारे पुस्तक और उनके लेखक के बारे में बताएं हैं, जो कि आपके आने वाले एग्जाम जैसे रेलवे, SSC, डिफेंस के जितने भी एग्जाम आ रहे हैं उन सारे एग्जामों में जितने भी भारतीय महत्वपूर्ण पुस्तक पूछ रहे हैं उन सारे पुस्तक और उनके लेखक को हमने इस वीडियो में आप लोग को दे रहा हूँ। इसके माध्यम से आप लोग सारे पुस्तक को जो है नोट करिएगा और कंफर्म याद करिएगा और रियली बता रहे बहुत मजा आएगा। और सारे एग्जाम में जितने भी एग्जाम में ये क्वेश्चन जैसे ही आएगा आप उसको पेपर के खोपड़ी में छेद कर दीजिएगा, इसका उम्मीद हम आप लोगों से करते हैं। चलिए हमारा जो पहला बुक आप लोग के सामने आने वाला है ये रहा पहला बुक गोदान। गोदान के लेखक कौन है? गोदान जो है, गोदान के लेखक जो है मुंशी प्रेमचंद। गोदान के लेखक जो है मुंशी प्रेमचंद ने गोदान नामक पुस्तक को लिखा था। तो ध्यान दीजिएगा और नोट करिएगा, गोदान के लेखक कौन है? तो मुंशी प्रेमचंद है। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे आते हैं हम लोग। अगला जो क्वेश्चन है, अगला जो बुक कुछ पुस्तक है, अगला कुछ पुस्तक पे देखते हैं अकबरनामा। अकबरनामा के लेखक कौन है? अकबरनामा के लेखक जो है अबुल फजल। नोट करिएगा, अकबरनामा के लेखक कौन है? तो अबुल फजल है। इसको नोट करिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और इसी अकबरनामा में ही अकबर की आत्मकथा को उल्लेख किया गया और इसके लेखक कौन है? अबुल फजल है। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे आते हैं हम लोग। अगला जो बुक है हमारा, अगला बुक आप लोग के सामने इस प्रकार है, यानी अष्टाध्यायी। अष्टाध्यायी के लेखक कौन है? तो नोट कर लीजिएगा, अष्टाध्यायी के लेखक जो है पाणिनि। अष्टाध्यायी के लेखक कौन है? पाणिनि ही है। नोट करिएगा, अष्टाध्यायी पाणिनि, अष्टाध्यायी पाणिनि। ठीक है, अगले बुक पे आते हैं हम लोग। हमारा अगला बुक जो है ये रहा। अगला बुक आप लोग के सामने इंडिका। इंडिका के लेखक कौन है? इंडिका नामक पुस्तक में जिसमें मौर्य काल का जो है उल्लेख किया जाता है और वो इसका उल्लेख और उसका जो है लेखक जो है मेगास्थनी, यानी कि मेगास्थनी जो है इंडिका नामक पुस्तक को लिखा है। अगले बुक पर आते हैं। हमारा जो अगला बुक देखिएगा आप लोग के सामने इस प्रकार है कि कामसूत्र के लेखक कौन है? कामसूत्र के लेखक कौन है? कामसूत्र के लेखक जो है कौन है? तो वात्स्यायन। वात्स्यायन जो है कामसूत्र नामक पुस्तक को लिखा था। वात्स्यायन, कामसूत्र के लेखक वात्स्यायन है। ठीक है, अगला बुक देखिएगा आप लोग के सामने है। अगला बुक आप लोग के सामने ये रहा राजतरंगिणी। अगला बुक ये रहा कि राजतरंगिणी के लेखक कौन है? राजतरंगिणी के लेखक जो है कल्हण है, इसको नोट कर लीजिएगा। इसी राजतरंगिणी नामक पुस्तक में कश्मीर के इतिहास मिलता है। नोट करिएगा कि कश्मीर का इतिहास किस पुस्तक मिलता है? तो राजतरंगिणी नामक पुस्तक में जो है कश्मीर का इतिहास का उल्लेख मिलता है। इसको नोट करिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और एक कोई बार क्वेश्चन पूछा हुआ है कि कश्मीर का इतिहास जो है किस पुस्तक के माध्यम से मिलता है, तो ये राजतरंगिणी के माध्यम से। ठीक है, अगले बुक देखते हैं। हमारा अगला बुक जो है आप लोग के सामने ये रहा स्पीड पोस्ट। स्पीड पोस्ट के लेखक कौन है? शोभा डे। शोभा डे जो है स्पीड पोस्ट नामक पुस्तक को ही लिखा था शोभा डे ने। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला जो बुक है आप लोग के सामने आ रहा है ये रहा आप लोग के सामने आईने अकबरी। आईने अकबरी के लेखक कौन है?
बहुत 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 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आईने अकबरी के लेखक कौन है? अबुल फजल। आईने अकबरी के लेखक कौन है? तो अबुल फजल, इसको नोट कर लेना है, ठीक है। अगले बुक पर आते हैं। हमारा अगला बुक जो है ये रहा डिवाइन लाइफ। डिवाइन लाइफ के लेखक जो है शिवानंद। डिवाइन लाइफ के लेखक कौन है? तो शिवानंद है, इसको नोट करिएगा। एक डिवाइन लाइफ है और एक लाइफ डिवाइन है। ये डिवाइन लाइफ है और एक लाइफ डिवाइन है। तो डिवाइन लाइफ के लेखक तो शिवानंद है, लेकिन अगर लाइफ डिवाइन की बात करते हैं तो लाइफ डिवाइन के लेखक जो है अरविंद घोष है, ठीक है। अरविंद घोष, अरविंद घोष है। अभी आगे हम लोग को मिलेगा, अगले बुक पर आते हैं हम लोग। हमारा अगला बुक जो है आप लोग के सामने इस प्रकार रहा, इंटरनल इंडिया। इंटरनल इंडिया नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो इंदिरा गांधी। इंटरनल इंडिया पुस्तक के लेखक कौन है? तो इंदिरा गांधी। इस चीज को ध्यान देना है। इंटरनल इंडिया के लेखक जो है इंदिरा गांधी, ठीक है। इनकी एक और पुस्तक है, आप लोग को पुस्तक को मिलेगा आप शायद इसके बाद और पुस्तक शायद उन्हीं का है, और हाँ उन्हीं का पुस्तक मिल गया कि माई ट्रूथ। माई ट्रूथ के लेखक कौन है? माई ट्रूथ के लेखक कौन है? तो इंदिरा गांधी ने ही माई ट्रूथ नामक पुस्तक को भी लिखी थी। चलिए अगले पुस्तक पे आते हैं। हमारा अगला पुस्तक जो है आप लोग के सामने इस प्रकार आ रहा है, और आप लोगों से बार बार रिक्वेस्ट कर रहे हैं आप लोग इस वीडियो को लास्ट तक देखेंगे और अच्छा लगेगा तो लाइक शेयर और इस चैनल को जितने लोग सब्सक्राइब नहीं किए आप लोग सब्सक्राइब करेंगे। और इसी छोटी छोटी वीडियो के माध्यम से हम आप सभी को सारी बुक और सारी संसद के बारे में, सारी संसद के नाम और बहुत सारी चीज़ों को देने वाले हैं। तो आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को बजा लें ताकि जैसी वीडियो आप लोगों के पास जाए तो वो जो है आप लोग उसे अच्छी तरह से देख सकें, ठीक है। ये रहा मिलिंद पन्हो। मिलिंद पन्हो के लेखक कौन है? तो नागसेन है। इसको नोट करिएगा, मिलिंद पन्हो के लेखक जो है नागसेन है, ठीक है। अगले बुक पर आते हैं। हमारा अगला बुक जो है आप लोग के सामने इस प्रकार रहा शाहनामा। शाहनामा पुस्तक के लेखक कौन है? तो फिरदौसी। इसको नोट करिएगा, शाहनामा के लेखक फिरदौसी हैं। अगले पुस्तक देखते हैं। हमारा अगला पुस्तक ये रहा बाबरनामा। बाबरनामा के लेखक बाबर। बाबर ने अपनी आत्मकथा अपने से ही लिखा था। बाबर ने अपनी आत्मकथा जो अपने से लिखा था, जो कि तुर्की भाषा में, इसको भी नोट कर लीजिएगा। कई बार क्वेश्चन पूछता है कि बाबरनामा किस भाषा में है, तो तुर्की भाषा में है, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। हमारा अगला जो है बुक है ये जो इस प्रकार है अर्थशास्त्र। अर्थशास्त्र के लेखक कौन है? अर्थशास्त्र के लेखक कौन है? तो जो है अर्थशास्त्र लेखक चाणक्य है, इसको नोट करिएगा। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चाणक्य ने अर्थशास्त्र नामक पुस्तक को लिखा था, ठीक है। चाणक्य को ही, चाणक्य को ही विष्णुगुप्त के भी नाम से जाना जाता है। चाणक्य को ही किस नाम से जाना जाता है? तो विष्णुगुप्त। विष्णुगुप्त के नाम से किसको जाना जाता है? तो चाणक्य को ही नाम से जाना जाता है, इसको भी नोट करिएगा। अगले बुक पर ठीक है, हुमायूं नामा। अगला बुक जो है हुमायूं नामा है, और हुमायूं नामा के लेखक कौन है? गुलबदन बेगम। गुलबदन बेगम ने ही हुमायूं नामा की रचना किया और यही हुमायूं नामा में हुमायूं की आत्मकथा का उल्लेख मिलता है, ठीक है। अगले बुक पर आते हैं हम, हम लोग। हमारा जो अगला बुक जो है ये रहा आप लोग के सामने विनय पत्रिका। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और विनय पत्रिका के लेखक कौन है? तो तुलसीदास ही इसको नोट करेगा। विनय पत्रिका के लेखक कौन है? तो तुलसीदास है, ठीक है। अगला बुक हम लोग देखते हैं। हमारा जो अगला बुक आप लोग के सामने इस प्रकार रहा गीत गोविंद, वेरी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, गीत गोविंद के लेखक कौन है? जयदेव। लक्ष्मण जी की जय हो, लक्ष्मण जी की जय हो, यानी कि लक्ष्मण सेन के शासनकाल में जयदेव रहते थे। लक्ष्मण सेन के शासनकाल में जयदेव रहते थे और उन्होंने ही गीत गोविंद नामक पुस्तक को लिखा है। तो नोट कर लीजिएगा कि गीत गोविंद के लेखक जयदेव है और जयदेव किसके शासनकाल में रहते थे? तो लक्ष्मण सेन। ठीक है, अगला क्वेश्चन लोग देखते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन जो है आप लोग के सामने इस प्रकार रहा, बुद्ध चरित्रम के लेखक कौन है? तो अश्वघोष। बुद्ध चरित्रम के लेखक कौन है? अश्वघोष। इसको नोट कर लीजिएगा। अगले बुक पर आते हैं हम। हमारा अगला बुक जो है आप लोग के सामने इस प्रकार है, यंग इंडिया नामक पुस्तक के लेखक कौन है? महात्मा गांधी। महात्मा गांधी ने यंग इंडिया नामक पुस्तक को लिखा था। ठीक है, इसको नोट कर लेना है और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है महात्मा गांधी से रिलेटेड, और भी सारे वीडियो आने वाले हैं, आप लोग देखते रहें। ठीक है, आप लोग से बार बार रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि जितने लोग इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए आप लोग सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको सारे वीडियो का फायदा मिल सके। अगले बुक पर आते हैं हम लोग। हमारा जो अगला बुक आप लोग के सामने इस प्रकार है। हमारा अगला बुक जो है मालगुडी डेज। मालगुडी डेज के लेखक कौन है? तो R K Narayan. Malgudi days R K Narayan, Malgudi days R K Narayan, Malgudi days R K Narayan ने इसका पुस्तक को लिखा है। ठीक है, अगले बुक पर आते हैं। हमारा जो अगला बुक जो है ये रहा काव्य मीमांसा। काव्य मीमांसा के लेखक कौन है? तो राजशेखर। काव्य मीमांसा के लेखक कौन है? तो राजशेखर। इसको नोट कर लेना है, काव्य मीमांसा के लेखक राजशेखर है। अगले बुक पर आते हैं हर्ष चरित्र के लेखक। हर्ष चरित्र के लेखक कौन है? तो बाणभट्ट। बाणभट्ट के द्वारा जो है हर्ष चरित्र नामक पुस्तक को लिखा गया था, इसको नोट कर लेना है। बाणभट्ट के द्वारा जो है हर्ष चरित्र नामक पुस्तक को लिखा गया था। ठीक है, अगला क्वेश्चन है सत्यार्थ प्रकाश किसके द्वारा लिखा गया था? तो दयानंद सरस्वती। दयानंद सरस्वती ने सत्यार्थ प्रकाश नामक पुस्तक को लिखा था, इसको नोट कर लेना है। दयानंद सरस्वती ने सत्यार्थ प्रकाश नामक पुस्तक को लिखा था। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। हमारा जो अगला बुक है जो इस प्रकार है, मेघदूतम के रचयिता कौन है? तो कालिदास। मेघदूतम के रचयिता कौन है? तो ये कालिदास है, इसको नोट कर लेना है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। मेघदूतम के रचयिता कौन है? तो कालिदास। अगले बुक पर आते हैं हम लोग। हमारा अगला बुक रहा मुद्रा राक्षस। मुद्रा राक्षस के लेखक कौन है? विशाख दत्त। विशाख दत्त ने ही मुद्रा राक्षस नामक पुस्तक को लिखा था। विशाख दत्त ने ही मुद्रा राक्षस नामक पुस्तक को लिखा था। अगले बुक पर आते हैं हम लोग। हमारा अगला बुक जो है इस प्रकार है हितोपदेश। हितोपदेश के लेखक कौन है? तो नारायण पंडित। हितोपदेश के लेखक कौन है? तो नारायण पंडित ने ही हितोपदेश नामक पुस्तक को लिखा था। अंडरलाइन करिएगा और नोट करिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बहुत सारे जितने भी बुक है ये सारे बुक जो है हमारे आगामी एग्जाम में आ सकते हैं और बहुत सारे एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, इसलिए मैं इस सारे महत्वपूर्ण बुकों को एक जगह नोट किया और सारे बुक को आपके पास पहुंचा रहे हैं। आप लोग इस वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करेंगे। ठीक है, अगले बुक पर हम लोग आते हैं। हमारा अगला बुक जो है अंधा विश्वास। अंधा विश्वास के लेखक कौन है? सागरिका घोष। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अंधा विश्वास के लेखक जो है सागरिका घोष। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये, नोट करिएगा इसको, सागरिका घोष। सारे बुक जितने भी बुक आप लोग को दिया गया है सारे बुक जो है इंपॉर्टेंट है, सागरिका घोष। ये अगला क्वेश्चन जो आप लोग के सामने है, गाइड के लेखक कौन है?
गाइड के लेखक कौन है? तो नोट करिएगा आर के नारायण। गाइड के लेखक कौन है? तो आर के नारायण ने गाइड नामक पुस्तक को लिखा था, ठीक है। अगले बुक पर आते हैं हम लोग। हमारा अगला बुक जो है आप लोग के सामने ये रहा, ए सुटेबल बॉय के लेखक कौन है? विक्रम सेठ। वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ए सुटेबल बॉय के लेखक कौन है? तो विक्रम सेठ है, इसको नोट कर लीजिएगा। अगले बुक पर आते हैं हम लोग। हमारा अगला बुक जो है आप लोग के सामने इस प्रकार दिख रहा है लाइफ डिवाइन। अगला बुक और ये लास्ट बुक है हम लोग के सामने। इसके बाद हम लोग आगामी आने वाले एग्जाम में जितने भी एग्जाम आएंगे उसमें जैसे ये बुक का नाम देगा हम लोग आंसर को खोज कर ऑप्शन से निकाल कबार कर फेंक देना और यानी खोपड़ी में, पेपर के खोपड़ी में पूरा का पूरा छेद कर देना। और लाइफ डिवाइन के लेखक जो है कौन है? अरविंद घोष। अरविंद घोष ने ही लाइफ डिवाइन नामक पुस्तक लिखा है। इसी के तहत हमारा ये जो है सारा बुक खत्म हुआ। आप लोगों को अगर अच्छा लगा होगा तो आप लोग इस लिंक को अधिक से अधिक लोगों से शेयर करेंगे ताकि उन्हें भी जो है सारे बुक का फायदा मिल सके इस वीडियो के माध्यम से, और वो भी जाए और एग्जाम को पूरा क्रैक करके आए। लास्ट तक वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।